मेरे प्यारे देश्वास्यों, अगर मैं आपसे पूछू कि योग दिवस और हमारे विभिन्द तरह के मोटे अनाजों मिलेट्स में क्या कॉमन हैं, तो आप सोचेंगे ये भी क्या तुलना हुई? अगर मैं आपसे कहूँ कि दोनों में काफी कुछ कॉमन है, तो आप हैरान हो जाएंगे, दरसल सयुत्य राष्ट्र ने इंटरनेशनल योगा डे और इंटरनेशनल येर अफ मिलेट्स दोनों का हिंद्रे भारत के प्रस्ताव के बार लिया है। दुरसी बात ये कि योग भी स्वास्त से जुड़ा है और मिलेट्स भी सहत में मरतोपुण भूमी का दिवाता है। तीसरी बात और मरतोपुण है, दोनों ही अभियानों में जन भागीदारी की बज़े से क्रांती आ रही है। जिस तरह लोगों ने व्यापक स्तर पर सक्रिय भागीदारी करके योग और फिटनेस को अपने जीवन का हिस्सा बनाया है, उसी तरह मिलेट्स को भी लोग बड़े पैमाने पर अपना रहे हैं। लोग अप मिलेट्स को अपने खानपान का हिस्सा बना रहे हैं। इस बड़नाव का बहुत बड़ा प्रभाव भी दिख रहा है। इससे एक तरफ वो छोटे किसान बहुत उत्साइत हैं जो पारमपारी ग्रूप से मिलेट्स का उत्पादन करते थे। वो इस बात से बहुत खुश है कि दुनिया अब मिलेट्स का महत्म समझने लगी है। मा के हातों से बने मिलेट्स के पकवानों का स्वार कुछ ऐसा रचा बसा था कि इन्होंने अपने गाउं में बाजरे की प्रोसेसिंग यूनिट्री ही शुरू कर दी। सुब्बा रेडी जी लोगों को बाजरे के फायदे भी बताते हैं और उसे आसानी से उफलब्द भी कराते हैं। अलिबाग के पास केनाण गाउं की रहने वाली सरमिला ओश्वाल जी पिछले 20 साल से मिलेट्स की पैदावर में यूनिक तरीके से योगदान दे रही है। वो किसानों को स्मार्ट एग्रिकल्चर की ट्रेनिंग दे रही है। उनके प्रयासों से न सिर्फ मिलेट्स की उपजबड़ी हैं बलकि किसानों की आए में भी बुरुद्धी हुई है। अगर आपको 36 गड़ के रायगड़ जाने का मौका मिले तो यहां के मिलेट्स कैफे जुरूर जाईएगा। कुछी महने पहले शुरू हुए इस मिलेट्स कैफे में चीला, दोसा, मोमोज, पीजा और मंचुरिन जैसे आइटम खूब पॉपिलर हो रहे हैं। मैं आपसे एक और बात पूछीू, आपने एंट्रेप्रिनर शब्द सुना होगा, लेकिन क्या आपने मिलेट्प्रेन्योर्स सुना है क्या। ओडिसा की मिलेट्प्रेन्योर्स आज कल खूप सुर्खियों में है। आदिवासी जीले सुन्दरगट की करीब डेड़ हजार महिलाओं का सेलपेल ग्रूप ओडिसाम मिलेट्स मिशन से जुड़ा हुआ है। यहां महिलाएं मिलेट्से कूकीच, रसगुला, गुराब जामू और केक तक बना रही है। बाजार में इनकी खूप डिमान होने से महिलाओं के आबंदी भी बढ़ रही है। मिलेट्स की खेती के साथ ही उसका आटा भी तयार कर रही है। इससे इसकी कमाई भी काभी बढ़ रही है। प्राकूतिक खेती से जुड़े 36 गड़ के संदीप शर्मा जी के FPO से आज 12 राज्यों के किसांद जुड़े हैं। बिलासपुर का या FPO आट प्रकार के मिलेट्स का आटा और उसके वेंजन बना रहा है। साथियों आज हिंदुस्तान के कौने कौने में G20 की समीड्स लगातार चल रही है। और मुझे खुश ही है कि देश के हर कौने में जहां भी G20 की समीड्स हो रही है। मिलेट्स से बने पोश्टिक और स्वाजिस्ट वेंजन उसमें शामिल होते हैं। यहां बाजार से बनी खिशडी, पोहा, खीर और रोटी के साथ ही रागी से बने पाइसम, पूडी और डोसा ज़से वेंजन भी परोश ही जाते हैं। G20 के सभी वेन्यूज पर मिलेट एक्जिबिशन में मिलेट से बनी हेल ड्रिंग, सीरियल्स और नूडर्स को सोकेश किया गया। दुनिया भर में इंडियन मीशन्स भी इनकी लोगपृता बढ़ाने के लिए बरपूर प्यास कर रहे हैं। आप कलपना कर सकते हैं कि देश का ये प्रयास और दुनिया में बढ़ने वाली मिलेट की डिमान हमारे छोटे किसानों को कितनी ताकत देने वाली हैं। मुझे देखकर भी अच्छा लगता है कि आज जीतने तरह की नई-नई चीजें मिलेट से बनने लगी हैं। वह युआ पीडी को भी उतनी ही पसंद आ रही है। इंटरनेशनल येर ऑफ मिलेट की ऐसे शांदार सुरुआत के लिए और उसको लगातार आगे बढ़ाने के लिए मैं मन की बात के सुर्ताओं को भी बढ़ाई देता हूं।